हन्मान जन्मोचव यानिकी बजरंग बली का जन्म दिन चैत्रमास की पूर्णिमा को मनाय जाता है इस बार हन्मान जन्मोचव 13 एप्रल 2024 को है रामभक्त हन्मान जी चिरन जीवी है मानेता है कि हन्मान जी की भक्ति करने से सभी तरह की भय, रोग, बीड़ा और हर तरह की negativity दूर हो जाती है वैसे तो हन्मान जी भाव की भूके है लेकिन सच्चे मन से इनका गुणगान जो भी करता है उसकी बड़ी से बड़ी परिशानिया ये चुटकियों में हल कर देते है लेकिन हन्मान जन्मोचव पर बजरंग बली को कुछ खास चीजों का भोग लगाते से ये जल्दी ही प्रसन्न होते हैं आई ये से विडियो में जानते हैं कि हन्मान जन्मोचव के दिन आपको क्या भोग लगाना चाहिए और क्या नहीं इस दिन आप मीठी पूंदी, पान का भीडा, लाल फल, इमर्ती ये जलेबी, गुर्चना और बेसन के लड़ू भगवान को अर्पित कर सकते हैं मैं ध्यान रखें कि बजरंग बली की पूजा में कभी भी दूद से बनी चीजों का भोग नहीं लगाते दूद चंद्रमा का कारक है और हनमान जी की शक्ती मंगल ग्रह के गुणों का प्रतीक है जोते शास्त्र में मंगल और चंद्रमा एक दूसरे के विरोधी हैं यही वज़य है कि हनुमान जन्मुच्व पर बजरंग बली की पुजा में दूद से बने पक्वान का भोग नहीं लगाते। फिल हाल असके वीडियो में इतना ही, वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।